ब्रिटिश शासनकाल में दे एस्टेट थ्रोन रूम के नाम से जाना जाता था अब यहां प्रमुक समारुह आयोजित किये जाते हैं उपराश्पतीशी M.Wink या नाइडू का आगमन दर्बार हॉल में मान्य प्रधान मंत्री द्वारा उनका अभिवादन ग्रेमंत्रशी अमिच्छाह, श्रीलाल के शाटवाणी, किंद्री मंत्रमंडल के सदस्य कुछी समय के पश्चात मानेनी राष्टपती महोदय का आगमन होगा जिनके द्वारा श्री शरद अर्विन बोब्री को देश की नए मुख्य नयाधीश की शपत दिलाई जाएगी जस्टिश बोब्रे दोहजार तीरह में उच्छितम नयायले में यानि सुप्रीम कोट में नयाधीश नियुक्त हुए थे और 16 अक्टूबर 2012 को मद्द प्रदेश उच्छ नयायले के मुख्य नयाधीश बने थे लंबा रास्ता तै किया है उन्होंने देश की नयायपालिका के शीश पद को सुशोभित करने से पहले 17 महीनों का कारिकाल होगा उनका प्रथम पंक्ति में निवर्तमान मुख्य नहादी शी रंजन गोगई और उनकी श्यमती रूपांजली गोगई भी उपस्तित हैं मान्य प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोधी उप्राश्पति शी एम वंकयान आईडू से विचार वे मरश करते हुए दर्बार हॉल जिसकी क्षमता लगभग छे सो लोगों की प्रथम महिला श्यमती सविता कोविंद का आगमन हो चुका है दर्बार हॉल में पूरा खचा खच बरा हुआ यह दर्बार हॉल जो साक्षी बन रहा है आज के इस विशेश समार हुकी जहां राष्टपति महोदय द्वारा नियामूर्थी शरद अर्विंद बोबडे को देश के नए मुखिन आधीश की शपत दिलाई जाएगी दर्बार हॉल जहां पर प्रथम और अंतिम गवन्र जनरल सी राज गूपालचारी ने शपत भी थी मानने राष्टपति महोदय का आधना कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो 10 दो झाल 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 कर दो demons आपके अनुम्ती हो तो समारो का शुवारम की भारत के बुख्य नाय मूर्थी नाय मूर्थी शीशरत अर्विन गोब्डे I, I, Sharad Arvind Bobde, having been appointed Chief Justice of the Supreme Court of India, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, That I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established. That I will uphold the sovereignty and integrity of India. That I will uphold the sovereignty and integrity of India. That I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment. that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill-will perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill-will and that I will uphold the constitution and the laws and that I will uphold the constitution and the laws and I will uphold the constitution. झाल झाल आपकी अनुमती हो तो समारो का समापन किया जाए झाल झाल मानने राश्पती शी रामनात कुविंद ने नयमूर्थी शरद अर्विंद बोबडे को देश के नए मुख्य नयधिश की शपत दिलाई मानने राश्पती महोदे दर्बार हॉल से प्रस्थान कर रहे हैं इसके साथ ही दर्बार हॉल में आयुजित ये विशेश समारो हो अब संपन हो रहा है आग्या दीजे नमस्कार